दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं राजस्थान संविदा कर्मी न्यूज़। तो दोस्तों संविदा कर्मियों का जो अलग कैडर बनाने की घोषणा है आठ महीने पहले की गई थी। आठ महीने पहले का मतलब है 11 जनवरी 2022 को Rajasthan contractual to civil post rules 2022 बनाए गए थे, कार्मिक विभाग ने अनुमोदन किया था और आठ महीने बीत जाने के बाद भी अभी तक इस पर कोई निर्णय सरकार नहीं ले सकी है। तीन लाख संविदा कर्मी हैं राजस्थान के तमाम जो डिपार्टमेंट्स हैं, विभाग हैं उनमें, और उनका अभी तक कोई अता पता नहीं कर पा रही है सरकार की किस तरीके से अलग कैडर बना करके उनकी जो दिक्कतें हैं, उनकी जो समस्याएँ हैं नियमितीकरण की, उनको किस तरीके से हल किया जा सके। इसी पर ही अपडेट है पूरा का पूरा, तो कंप्लीट जानकारी आप लोग ज़रूर देखें। और मैंने पहले ही कहा था 11 जनवरी 2022 के दिन जो वीडियो मैंने बनाया था उसमें मैंने मेरा पॉइंट ऑफ व्यू भी दिया था कि ये कुछ नहीं है, अगर मेरा नज़रिया देखे तो ये लॉलीपॉप से ज़्यादा ये नियम कुछ नहीं है, और वही होता हुआ नज़र आ रहा है। पूरी खबर क्या है आइए देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर दोस्तों, प्रदेश के तीन लाख से अधिक संविदा कर्मियों को कैसे मिलेगी राहत। संविदा कर्मियों के अलग कैडर बनाने की घोषणा आठ महीनों से फाइलों में उलझी है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, सरकार नियमित तो नहीं कर सकी, अलग अलग से भर्ती कराने के दावे भी यहाँ पर झूठे निकले हैं। तो पिछले पंद्रह सालों से यहाँ पर जो संविदा कर्मी काम कर रहे थे, जिनको नियमितीकरण की आस थी, उनको ये बड़ा झटका लगा है। लेकिन अभी तक यहाँ पर है दोस्तों, देखिए यहाँ पर तीन साल इन्होंने गुजार दिए हैं, साढ़े तीन साल तकरीबन तकरीबन। और उसके बाद जनवरी 2022 में संविदा रूल्स लेकर आए, लेकिन अभी तक ये उलझे हुए हैं। अब दोस्तों हम आपको बताते हैं, देखिए सरकार का जो आंकड़ा है उसके अकॉर्डिंग सरकार की ओर से डेढ़ लाख संविदा कर्मी बताए गए हैं पूरे राजस्थान में, जबकि जो कर्मचारी संगठन है उनके हिसाब से अगर हम इस संख्या को देखें तो दोस्तों ये आंकड़ा तीन लाख पार है। तो यहाँ पर देखिए जनता जल योजना के पैंसठ सौ हैं, एनआरएचएम मैनेजमेंट के अट्ठाईस सौ हैं, फार्मेसी संविदा कर्मचारी तीन हज़ार हैं, एनयूएचएम के चौबाईस सौ हैं, एमएनडीवाई के चौवालीस सौ हैं, आंगनबाड़ी में करीब डेढ़ लाख हैं, मदरसा पैरा टीचर्स पैंतालीस सौ हैं, लोक जुम्बिश के बाईस सौ हैं, विद्यार्थी मित्र और पंचायत सहायक सत्ताईस हज़ार हैं, ठीक है, नरेगा के उन्नीस हज़ार हैं, प्रेरक बारह हज़ार हैं, समाज कल्याण विभाग के रसोई और चौकीदार नौ सौ दस, होमगार्ड के अट्ठाईस हज़ार, आई टी आई संविदा कर्मी पच्चीस सौ, कृषि मित्र के सत्रह हज़ार, एन आर एल एम कर्मी अट्ठाईस सौ, अठारह सौ, व्यावसायिक शिक्षक एक हज़ार, शिक्षाकर्मी लगभग पैंतालीस सौ, कंप्यूटर शिक्षक लगभग पचपन सौ, और कुक कम हेल्पर एक लाख, शहरों में विभिन्न अस्पतालों में बीस हज़ार संविदा कर्मी लगे हैं। तो ये यहाँ पर देख सकते हैं बीस हज़ार संविदा कर्मी अस्पतालों में हैं, ये तीन लाख से भी ज़्यादा का आंकड़ा है। सरकार के पास कोई राहत का प्लान नहीं है, ये कहना है उपेंद्र शर्मा, प्रदेश महामंत्री राजस्थान शिक्षक संघ शेखावत का, और ये कर्मचारी नेता हैं। इनका भी कहना विपिन शर्मा का कि सरकार का जो नया प्रस्ताव है सिर्फ और सिर्फ कागजी है। आठ साल में क्या हुआ, 2019 में कमेटी का गठन किया, 2022 में नियम बने, फिर भी राहत यहाँ पर दूर है। तो ये कांग्रेस सरकार के समय से चला चला हरा मामला है। हालाँकि बीजेपी भी दूध की धुली नहीं थी इस मामले में, उन्होंने भी पाँच साल तक इस मामले को उलझा रखा जब वसुंधरा राजे जी मुख्यमंत्री हुआ करती थी। तो ये तमाम जो सरकारें हैं उनका ये रवैया रहा है लगातार टरकाने का, लॉलीपॉप्स देने का, मीठी मीठी बातें करने का। और यहाँ पर देखिए आठ महीनों में नहीं जुटा सके संख्या, सरकार ने नए कैडर के समय घोषणा की, पहले संविदा कर्मियों की संख्या जुटाई जाएगी, उसके बाद नियमितीकरण करने की जो प्रक्रिया वो खोली जाएगी, लेकिन आठ महीने बाद भी सरकार यहाँ पर प्रक्रिया को शुरू नहीं कर सकी है। सभी विभागों में अलग-अलग जो कैडर हैं वो यहाँ पर बनने थे, लेकिन अभी तक ये सौगात है कर्मचारियों को नहीं मिली है। भर्तियों में अलग से कोटा, तो अभी तक एक भी भर्ती नहीं। सरकार की नई नीति में संविदा कर्मियों को नियमित करने के लिए एक भी भर्ती यहाँ पर नहीं निकाली है, जबकि अस्सी हज़ार से ज़्यादा प्रक्रिया जो भर्तियाँ हैं उनकी प्रक्रिया चल रही है। तो यहाँ पर देखिए संविदा कर्मियों के लिए कोई यहाँ पर भर्तियाँ अभी तक नहीं है जिसमें संविदा कर्मियों को बोनस वगैरह दे करके इनकी नियमितीकरण की राह खोल सके। लगातार यही अपडेट है और यही यहाँ पर सरकार का रवैया है। ये बस अपना टाइम दोस्तों पूरा काट रहे हैं। लगभग दिसंबर जो आएगा उसमें पूरे के पूरे चार साल कांग्रेस राजस्थान सरकार को हो जाएंगे और पिछले चार सालों में क्या कुछ हुआ है वो आप लोगों के सामने है। संविदा जब रूल्स आए थे तो ऐसा लगा था कि अब कुछ एक दिनों के अंदर, महीनों के अंदर तमाम विभागों के जो कर्मचारी हैं उनको कम से कम संविदा कैडर में शामिल करके एक सम्मानजनक वेतन और एक स्थायी तरीके से कुछ लंबे समय तक के लिए रोज़गार मिलेगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। वही ढाक के तीन पात और लगातार सरकार अपनी वाहवाही में जुटी हुई है। तीन लाख संख्या कम नहीं है, तीन लाख तो ये कर्मचारी हो गए, इनके परिवारों को हम जोड़ लें तो करीब करीब ये तीस, तीस कम से कम आप लोग मान के चलिए बीस पच्चीस लाख लोगों की रोटी से जुड़ा हुआ मसला है। तीन लाख में से अगर हम तीन पाँच का कैडर भी माने एक घर में, और ये तो इनकी संख्या काफ़ी हो गई है, बच्चे भी हो गए हैं, तो ये संख्या काफ़ी पहुंचती है दोस्तों, पूरे परिवार को जोड़ लिया जाए। अभी अल्प वेतन में काम कर रहे हैं, कहीं पे सात हज़ार, कहीं पे पाँच हज़ार। स्कूलों में जो रसोई है उनकी रोटी जो बनाते हैं स्कूलों में, उनको तो आठ सौ नौ सौ रुपये ही मिलते हैं दोस्तों। ये विडंबना है।
और ये दुर्भाग्य है, ये दुर, दुख की बात है कि संविदा कर्मी जो सरकार के कंधे से कंधा मिला के काम करते हैं, उनको क्या दिया जा रहा है? ना पैसा सही है, ना टाइम पर पैसा है। और चिकित्सा विभाग की हम बात कर लें तो यहाँ पे तो देखिए दोस्तों, चिकित्सा विभाग खुद अपनी बर्बादी लिख रहे हैं, जो यहाँ के जो अभ्यर्थी हैं, चिकित्सा विभाग के जो अभ्यर्थी हैं वो खुद। बाकी विभागों में हम मान लेते हैं, लेकिन चिकित्सा विभाग में अभ्यर्थी नर्सिंग की भर्तियों के लिए, फार्मासिस्ट की भर्तियों के लिए जाते हैं कि बोनस मिल जाएगा। और कईयों का तो यही सीन है, चिकित्सा विभाग के जो अभ्यर्थी हैं उनसे काफ़ी से बातचीत होती रहती है। उनका तो यही कहना है कि तीन साल काम कर लेंगे, तीस बोनस हो गए, हमारी परमानेंट नौकरी हो गई। ये हालात हैं। कुछ तो इसमें जो इस तरीके के जो हालात हैं, मैं चिकित्सा कर की ही बात करूँगा तो उसमें तो काफ़ी सारे लोग खुद ही जुम्मेदार हैं, खुद ही जाते हैं यूटीबी की भर्तियों में। सर, परमानेंट भर्तियों की मांग कोई नहीं करना चाहता। हाँ, जैसे ही यूटीबी पे लग के दो तीन साल हो गए तो फिर परमानेंट भर्ती चाहिए होती है संविदा कर्मियों को, चिकित्सा विभाग को। उससे पहले नहीं चाहिए होती। उससे पहले चाहते हैं कि साहब सात हज़ार नौ सौ में काम कर लिया जाए, ए एन एम है तो तिरसठ सौ उनहत्तर सौ रुपये में काम कर लिया जाए, ठीक है। इस तरीके की चीज़ें चलती रहती हैं, लेकिन सरकार को भी सोचना चाहिए। और ये आठ महीने गुजर गए हैं, अब आगामी जो इनके पास साल भर का वक्त बचा है तो उसमें कम से कम इन संविदा कर्मियों का भला कर सके सरकार, ऐसी उम्मीद हम दोस्तों कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। ये जानकारी आप लोग देख रहे थे हमारे चैनल पर, दूसरा चैनल भी है उसको भी सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।